यही कारण है कि बोर्ड एग्जाम में हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हम परफॉर्म नहीं कर पाते। physics के कारण मेरा NEET क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। 15 मई को हम ये डिक्लेयर करेंगे, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। सब्जेक्ट के नेचर के अकॉर्डिंग आपका अप्रोच होना चाहिए और वो होना चाहिए आपको इलेवंथ के स्टार्टिंग से ही। जैसे आप physics में एंटर करते हो, मैंने देखा है कि मैक्सिमम स्टूडेंट जब न्यूमेरिकल्स पोर्शन में जाते हैं वही physics से वो दूर भागते हैं। Hello students, welcome to Origin. स्वागत है आप सभी का आज के इस क्लास में। और आज मैं आप लोगों से NEET, स्पेशली NEET पर आपसे बात करूंगा। एक समीक्षा, एक एनालिसिस हम करेंगे कि एक्चुअल में NEET के एग्ज़ाम में हमारे जो hindi medium के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ किस तरह का प्रॉब्लम आता है। देखिए, हमने NEET के लिए सृजन के दो बैच, दो सीजन हमने कंप्लीट किया। 2024 में हमारे स्टूडेंट्स ने NEET के एग्जाम में physics में बहुत अच्छा किया। लेकिन बेसिकली मैंने एक एनालिसिस किया कि hindi medium का स्टूडेंट जब NEET का प्रिपरेशन करता है तो कहीं ना कहीं से उसके मन में ये बात ज़रूर होती है कि भाई सर NEET Hindi medium से हो पाएगा। मेरे चैनल पर मैक्सिमम स्टूडेंट्स का जो हमेशा एक क्वेरी है या एक मैसेज है, मेरे लिए मैक्सिमम यही मैसेज है कि सर hindi medium से NEET पॉसिबल है। सुन के बहुत पीड़ा होती है। बेसिकली मैं तो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में पढ़ाता हूँ, आपको पता है। और hindi medium के स्टूडेंट्स के लिए जब मैं NEET के बारे में सोचता हूँ तो मैं, मेरे दिमाग में खुद एक क्वेश्चन आता है कि वह ऐसी क्या वजह है कि hindi medium के स्टूडेंट समझता है कि मैं NEET क्लियर नहीं कर सकता या अच्छे रैंक में नहीं आ सकता। तो मैंने अभी तक जो पाया, इसमें साइकोलॉजिकल इफेक्ट तो सबसे बड़ा मैटर है। Actually language only information transfer करने का एक मीडियम है, तरीका है। यदि हाँ, एक बात हो सकती है कि आपके पास कंटेंट्स की कमी है, आपके पास कोई अच्छा टीचर ना हो, आपको अच्छा कोई गाइड करने वाला ना हो, तो ये एक मैटर हो सकता है। बट आपकी जो कैपेबिलिटी है, आपकी जो क्षमता है, वो लैंग्वेज के कारण कभी कम नहीं हो सकता। आज मैं कुछ इस तरह की बातों पर आपसे चर्चा करूंगा कि hindi medium के मेरे जितने स्टूडेंट्स हैं उनके मन में कभी ये क्वेश्चन नहीं आना चाहिए कि लैंग्वेज के कारण उनका NEET नहीं निकलेगा। प्रिपरेशन के प्रॉपर वे सही नहीं होने के कारण NEET क्लियर नहीं होना अलग मैटर है, और लैंग्वेज का जो ऑब्स्टेकल है, लैंग्वेज की जो बाधा है, वो अलग मैटर है। तो मैं पूरी बात आपको क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले तो मैं आपसे ये बात करूं कि NEET में हम अच्छा नहीं कर पाते, उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है, यदि मैं लैंग्वेज से हट के बात करूं तो। तो मैंने अभी तक पाया है कि आपके NEET के सक्सेस के मार्ग में जो सबसे बड़ी बाधा है physics है। नो डाउट, जब टेंथ क्लास के बाद स्टूडेंट इलेवेंथ में आता है, बायो सब्जेक्ट लेता है, मैथमेटिक्स का पोर्शन उसका छूट जाता है, धीरे धीरे वो थोड़ा कमज़ोर भी हो जाता है।
जूलॉजी बहुत अच्छे से कर लेता है, बॉटनी अच्छे से कर लेता है, chemistry भी वो अच्छे से कर लेता है, लेकिन जैसे ही physics पर आता है तो आज तक इतने लॉन्ग टीचिंग एक्सपीरियंस का मैंने यही चीज़ देखा है अपने टीचिंग एक्सपीरियंस में कि physics में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आप महसूस करते हो। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि आपको जैसे physics डिफ़िकल्ट लगता है स्टार्टिंग में इलेवेंथ क्लास से ही, तो बजाय उस पर कमांड करने के आप उसे दूर भागने लगते हो। जबकि होना यह चाहिए कि अपनी कमजोरी को अपना ताकत बनाना चाहिए। हमको जब पता ही स्टार्टिंग से कि भाई physics ही हमारे neet के प्रिपरेशन में सबसे बड़ा, सबसे बड़ी बाधा है, तो क्यों ना हम फ्रॉम वेरी बिगनिंग बहुत स्टार्टिंग से physics पर ही ज़्यादा ध्यान दें। तो हम सबसे बड़ा मिस्टेक वहीं पर करते हैं कि जब हम इलेवेंथ क्लास में आते हैं और जब हमको उसका फाउंडेशन डालना होता है, उसी समय हम थोड़ी लापरवाही कर देते हैं, फिर ट्वेल्थ में चले आते हैं, ट्वेल्थ भी जैसे करके हम बोर्ड पैटर्न पर तैयारी कर देते हैं और बोर्ड पैटर्न पर तैयारी करने के बाद नो डाउट हम अपने बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर कर लेते हैं, लेकिन neet में उस तरह का परफॉर्मेंस नहीं कर पाते। यहाँ बोर्ड में हम 90 प्लस होते हैं और neet में हम सक्सेस नहीं हो पाते। इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि हम neet के अकॉर्डिंग बिगनिंग से अपनी तैयारी को शुरुआत नहीं करते। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि कैसे करेंगे शुरुआत आप। सबसे पहले तो मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया कि जब से मैं पढ़ा रहा हूँ तो मेरा hindi medium के स्टूडेंट्स के प्रति एक जो इंटरनल अफेक्शन है वो आप सबको पता है, इसीलिए मैंने neet के दो दो बैच सृजन का लाया। स्टार्टिंग में मैंने आपको उस पर चर्चा किया और हम आपको neet का सीजन मतलब थर्ड नंबर का जो सेशन हम ला रहे हैं। फिफ्टींथ मई को हम पूरा सिस्टमेटिक आपको उसके पूरे फीचर वगैरह हम एक वीडियो बना के आपको बता देंगे। लेकिन आज मैं बताऊं कि हमारा दो बैच का जो एक्सपीरियंस है उसको हम और कैसे बेहतर ढंग से कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपसे बात करता हूं। तो सबसे पहले चाहे आप इलेवेंथ क्लास में एडमिशन लिए हों अभी टेंथ के बाद, या आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हों, या आप ड्रॉपर स्टूडेंट हों, आपको अपनी पढ़ाई का शुरुआत physics में बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट, जिसको हम हिंदी में कहेंगे मूलभूत गणितीय अवधारणा से करना पड़ेगा। मैंने देखा है कि मैक्सिमम स्टूडेंट जब न्यूमेरिकल्स पोर्शन में जाते हैं वहीं physics से वो दूर भागते हैं। जब तक उनको कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करते रहो, जब तक उसको डेली लाइफ के एक्सपीरियंस एप्लीकेशन से एक्सप्लेन करते रहो, physics में बहुत मजा आता है। जैसे हम न्यूमेरिकल के क्लास में जाते हैं तो 50% स्टूडेंट तो पहले दिन से ही न्यूमेरिकल से दूर भागते हैं। इसका सबसे बड़ा रीजन है कि आप जो बेसिक मैथ्स है उसे फ्रेंडली नहीं हो पाए हो, और वो होना चाहिए आपको इलेवेंथ के स्टार्टिंग से ही। जैसे आप physics में एंटर करते हो, मैं हमेशा अपने सभी क्लास में आपने देखा होगा, हमारे सारे वीडियोस में आपने देखा होगा कि जब भी मैं इलेवेंथ का क्लास स्टार्ट करता हूं तो near about twenty days to thirty days, लगभग एक महीना मैं सिर्फ बेसिक मैथमेटिक्स में एल्जेब्रा पर, ट्रिग्नोमेट्री पर, कैलकुलस पर, वेक्टर एल्जेब्रा पर और ज्योमेट्री पर जनरली डिस्कस करता हूं, क्योंकि फाइव मैथमेटिक्स मिलके हमारे बेसिक मैथमेटिकल टूल को स्ट्रांग कर देते हैं।
सेकंड थिंग इज, हम physics को याद करने की कोशिश करते हैं। बेसिकली हम neet की स्टूडेंट होने के कारण हम मेजर पोर्शन को याद कर रहे होते हैं। हम जूलॉजी याद कर रहे होते हैं, बॉटनी याद कर रहे होते हैं, chemistry के भी बहुत से पोर्शन को हम याद कर रहे होते हैं। वो नेचर हम physics में भी अप्लाई कर देते हैं, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। सब्जेक्ट के नेचर के अकॉर्डिंग आपका अप्रोच होना चाहिए। भाई बॉटनी को समझने का अपना एक वे ऑफ मेथड है, physics को समझने का अपना एक वे ऑफ मेथड है। तो जब तक उस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप अपने समझने के तरीके को चेंज नहीं करेंगे, आप यदि physics को जूलॉजी या बॉटनी की तरह समझना चाहेंगे तो कैसे पॉसिबल है? जैसा रोग होगा वैसा इलाज करना पड़ेगा ना। तो physics को समझने के लिए आपको physics के तरीके से समझना पड़ेगा, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल मैथमेटिकल टूल के बाद जो, जो रोल सबसे बड़ा प्ले करता है वो है कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट बेस्ड सब्जेक्ट है पूरा physics, और हम कॉन्सेप्ट को समझने के बजाय, सपोज कोई आपको पोटेंशियल पढ़ा रहा है, विभव पढ़ा रहा है, अब आप विभव को याद कर लिए कि एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव होता है। जैसे बचपन में हम लोगों ने कहानी पढ़ा था, शिकारी आता है, जाल फैलाता है, दाने का लोभ दिखाता है, जाल में नहीं फंसना चाहिए। ये साधु उस तोते को पढ़ा रहा है जो शिकारी के जाल में फंसा हुआ है। आप physics ऐसा नहीं समझ सकते। आपको physics को समझने के लिए कॉन्सेप्ट के डेप्थ में जाना पड़ेगा। यदि आप पोटेंशियल समझ रहे हैं तो बेसिकली आपको पोटेंशियल का नेचर समझना पड़ेगा, उसका एप्लीकेशन समझना पड़ेगा कि भाई इलेक्ट्रिसिटी में पोटेंशियल का क्या रोल है। सिर्फ डेफिनेशन रटने से आप नहीं समझ सकते। यही कारण है कि बोर्ड एग्जाम में हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हम परफॉर्म नहीं कर पाते, क्योंकि कॉम्पिटिटिव के सभी क्वेश्चन या तो कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं या न्यूमेरिकल बेस्ड होते हैं। तो मेरा आप सभी को सजेशन है कि हम सबसे पहले बेसिक मैथमेटिकल टूल को स्ट्रांग करें, फिर टीचर के साथ, देखो कॉन्सेप्ट के लिए सबसे बड़ा रोल टीचर का है। जब तक आपके साथ यदि physics का कोई अच्छा टीचर अटैच नहीं है तो आपको कॉन्सेप्ट समझने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। जिस बात को आपको पाँच मिनट में समझना चाहिए उसको समझने में आप पाँच दिन लगा सकते हो। ये टीचर का बड़ा रोल है कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने में, क्योंकि केवल बुक रीडिंग करके आप कॉन्सेप्ट नहीं समझ सकते। तो आप सभी को मेरा सजेशन यही है कि यदि आप neet का प्रिपरेशन कर रहे हैं और neet के लिए यदि आप सिंसियर हैं तो बहुत पहले से, शुरुआत से, इसके लिए हम हमेशा आपके साथ हैं। और एक इंपॉर्टेंट मैसेज मैं आपको और दे दूं कि आप अपने गाइडलाइन को, अपने टीचर को सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करिए। ये मेरा पर्सनल सजेशन है as a parents, not as a teacher, कि जैसे मुझे अपने बच्चे को पढ़वाना है, भाई इसको physics पढ़वाना है, तो मैं सोचूंगा कि इसके पास physics का एक मास्टर टीचर हो।
ऐसा नहीं कि मैं किसी ऐसे ग्रुप में उसको ढकेल दिया जहाँ पर एक सब्जेक्ट तो बढ़िया है, फिर बाकी सब्जेक्ट टाइम पास हो रहे हैं। तब भी बच्चा कई बार क्या करता है कि वह अपने उस सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस हो जाता है जो उसको अच्छे समझ में आते रहता है, और जो समझ में नहीं आता उससे वो धीरे धीरे दूर हटते जाता है और फाइनली वो उसको एक तरह से ठंडे बस्ते में डाल देता है कि बाद में देख लेंगे। ऐसा नहीं होने वाला है। तो physics के लिए हम हमेशा आपके साथ हैं। हमारी पूरी कोशिश है कि हमारा हिन्दी मीडियम का स्टूडेंट ये ना कहे कि physics के कारण मेरा NEET क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप सबको मैं कहूँगा कि physics के लिए हम जो सृजन का जो बैच ला रहे हैं, सृजन 3.0, ये हमारा सीजन थर्ड है, टू सक्सेसफुल हमने कंप्लीट किया है। फिर मैं आपको बता दूं कि 15 मई को हम ये डिक्लेयर करेंगे, बैच के सारे फीचर्स, सारे टाइमिंग, उसके पूरे उससे संबंधित सारी चीज़ हम आपको क्लियर करेंगे। तो आप अभी से तैयार हो जाओ, सिंसियर हो जाओ और आप कोशिश करो कि आप शुरू से ऐसा पिकअप बना के चलो physics के लिए कि जिस दिन आप NEET के एग्ज़ाम में बैठो तो आपको ऐसा लगना चाहिए कि आपको डेली का क्लास है, कोई बहुत बड़ा आज एग्ज़ाम नहीं है, आज, आज भी वही क्लास है जो रेगुलर मेरे साथ हुआ करता था। तो ये हम आपके साथ में करेंगे और हमारी पूरी कोशिश होगी कि हमारे हिन्दी मीडियम के सभी स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट की तरह या उससे और बेहतर आप physics में अच्छा कर पाओ। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी संतुष्टि की बात होगी। Okay, thank you, thank you so much.